हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ शरत सिंग और स्वागता अब इस टीवी में दोस्तों अक्सर मुझसे मेरे कई बिद्नस फ्रेंड्स यह पूछते हैं कि शरत हमें अपनी सेल को बढ़ाने के लिए आखिर क्या करना चाहिए तो दोस्तों ऐसे लोगों को मैं यही एडवाईस देता हूँ कि अगर आपको अपनी सेल को बढ़ाना है तो टॉप अप दो अवाईस में अपनी मार्केटिंग आपको करने ही पड़ेगी यानि कि जो दिखता है वही बिखता है जो दिखता है वही बिखता है दोस्तों मुझसे अक्सर मेरे कुछ देजल स्परेंग यह एडवाईस देते हैं कि अपना माल यह सर्विस बेचने के लिए सबसे अच्छी ट्रिक क्या होनी चाहिए तो मैं उनको यही एडवाईस देता हूँ कि जो दिखता है वही बिखता है यानि अगर आपको भी अपना माल यह सर्विस बेचनी है तो उसकी खूब बहतरीन मार्केटिंग कीजिए आप हर चीज में कंजूसी करो लेकिन अपनी मार्केटिंग में कभी भी कंजूसी मत करो आपने देखा होगा कि बड़ी-बड़ी कंपनियां टीवी, निउस्टेपर, डिशनल मार्केटिंग, रेडियो, प्रेंज आदी में अपना पैसा जम कर भाते रहते हैं कैसे वो महेंगे से महेंगे मार्केटिंग मेनेजर, CEO आदी को हायर करते रहते हैं देखे, मार्केटिंग ऐसी चीज होती है कि आपकी हर कमजोरी को छुपा देती है आप उची-उची आवाज में ये बोलिए कि मेरा माल सबसे अच्छा है तो यकिन किजी, लोग सत्मुझ एक जन ये मानने रख जाएंगे कि आपका माल या आपकी सर्विस सबसे अच्छी है कुछ लोग ऐसे होते हैं कि मार्केटिंग में जम कर कंग्यूसिक करते हैं और उसे पैसे की बरबादी मानते है तो दोस्तों मैं उन्हें ये एक्जामपल देना चाहूँगा कि एक वक्ट एपल कंपनी भी सीना ठुक कर ये कहती थी कि उसे मार्केटिंग की जरूत नहीं है पर जैसी चानीज कंपनी ने अपना घटिया माल मार्केटिंग करके बेचना चुरू कर दिया तो एपल को भी मजबूर होके अपनी मार्केटिंग करनी पड़ दी मैं कभी नहीं कहता कि सिर्फ महंगी मार्केटिंग करवाओ आजकल ऐसे कई रास्ते हैं या आप कम दांग में भी अपनी अच्छे मार्केटिंग करवा सकते हो याद रखिए अगर मारकेटिंग नहीं करवाओगे तो सेल कभी नहीं बढ़ेगी और जो चीज बढ़ती नहीं है वो एक दिन अपनी मौत खुद ही मर जाती है